मित्रों, आज हम एक छोटा सा ट्रैक करने जा रहे हैं मुंशियारी में। ये फॉरेस्ट रेस्ट हाउस से करीब 500 मीटर ऊपर बैंड से हम चल रहे हैं मैसर कुंड की ओर को, जो कि एक छोटा सा डेढ़ किलोमीटर का ट्रैक है। यहाँ की खूबसूरती का अंदाजे बयां ही कुछ और है। ये मॉडरेट स्लोप है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से एक्सटेंड भी नहीं हो रहे, बहुत आसान भी नहीं है, लेकिन यहाँ से मुनस्यारी शहर का खूबसूरत नज़ारा देखते ही बनता है। ये देखिए लोग बढ़ रहे हैं। यहाँ पर एक शेल्टर भी ऊपर बनाया हुआ है पथिकों के रुकने के लिए।
बारिश हुई है यहाँ पे तो।
हम्म। ये हम पहुँच ही गए हैं ऑलमोस्ट। अब आपको दिखाएंगे मैसर कुंड का बेहतरीन नज़ारा। धीरे धीरे हम उसकी ओर बढ़ रहे हैं। मुश्किल से डेढ़ से दो सौ मीटर अब दूरी बची होगी। ये जो कुंड है छोटा सा यहाँ पर उच्च हिमालयी क्षेत्र में, इस कुंड का अपना एक धार्मिक महत्व भी है। प्रतिवर्ष यहाँ पर को एक मैसर महोत्सव करके गांव आसपास के जो यहाँ की वन पंचायतें हैं उनमें रहने वाले लोग तथा बाहर से भी कई लोग आकर के उस महोत्सव को ज्वाइन करते हैं और इस खूबसूरत स्थान का आनंद लेने के साथ ही एक प्रकार की आध्यात्मिक अनु, अनुभूति का भी ये रही वह
अनुभव करते हैं।
प्रसिद्ध कुंड जो कुछ मैं देख रहा हूँ आज से करीब हम लोग आए थे दस साल पहले, दस बारह साल पहले, तो उस समय की तुलना में आज कुछ श्रिंक हुआ लग रहा है। उस समय ये इस तरह के स्टेप्स यहाँ पर बने हुए नहीं थे, आज ये दिख रहे हैं। इसके जीर्णोद्धार के लिए कार्य तो किया गया लगता है काफ़ी, लेकिन पर्याप्त नहीं है, क्योंकि प्रकृति के संरक्षण के लिए जब तक हम अपने आप को अंदर से सस्टेनेबल डेवलपमेंट की थ्योरी को आत्मसात नहीं करेंगे तब तक ये बड़ा ही मुश्किल होता है प्रकृति के इन नायाब स्रोतों का संरक्षण कर पाना।
और यहाँ पर विभिन्न प्रकार की बर्ड्स की चहचहाट सुनाई दे रही है। यदि आप यहाँ पर होते दोस्तों तो आप वास्तव में इसका अनुभव करते। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि मुंशियारी और इसके आसपास के क्षेत्रों में ही बर्ड्स की आज तक करीब करीब 500 से ज़्यादा स्पीसीज आइडेंटिफाई की जा चुकी हैं और कई सारी सारी पहचाननी बाकी है। सो इसलिए मैं कहूँगा कि मैसर कुंड एक बार अवश्य आइए, इस खूबसूरत स्थान का आनंद लीजिए। और मुंशियारी में आपको घूमने के लिए और भी बहुत सारी जगहें हैं, जैसे कि थामरी कुंड, खलिया टॉप, एक यहाँ पर को इको पार्क बना हुआ है, नेचर ट्रेल है और उसमें कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको आपने अवश्य देखना चाहिए। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के रिसर्च विंग के द्वारा यहाँ पर कोई एक लाइकेन गार्डन भी बनाया गया है। आप उसको भी देख करके पहाड़ों में होने वाले लाइकेन्स और उनके यूजेज और उनके इस पर्यावरण में इस इकोसिस्टम को बनाए रखने के लिए, बचाए रखने के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए क्या महत्व है, ये सब चीज़ें भी आपको पता चलेंगी। मुंशियारी शहर में रहने के लिए आपके पास पर्याप्त व्यवस्थाएँ हैं, होटलों की भरमार है, खाने पीने की अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। हाँ, आते जाते हुए आप थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है, खासकर बरसात के सीज़न में। इस टाइम में यहाँ पर को थोड़ा सा सड़कें ख़राब हो जाती हैं, खासकर थल वाली रोड से। अगर आप बरम और जौलजीबी की ओर से आते हैं तो अब बीआरओ के द्वारा बहुत सुंदर सड़क का निर्माण और काफ़ी चौड़ी सड़क का निर्माण इसमें किया जा चुका है। तो आपको मैं पुनः एक बार आमंत्रित करना चाहूँगा मुंशियारी में। इन सब चीज़ों के साथ साथ जो पहले नंबर पर आता है वो है मुंशियारी का मनोरम दृश्य। वो दृश्य है Panchachuli का। Panchachuli भारत की ही नहीं, विश्व की सबसे प्रसिद्ध और ऊंची चोटियों में से एक है। यहाँ पर को मैगी बनाई गई है और बच्चे खाने को तैयार।
दोस्तों, ये है असली और सबसे प्राचीन मैसर कुंड, जो हम पहले देखे थे उससे करीब 200 मीटर पूरब की ओर को। इसके जल को यहाँ के लोगों के द्वारा बहुत पवित्र माना जाता है और समय-समय पर यहाँ पर ये धार्मिक अनुष्ठान करने के लिए आते रहते हैं। मोरू, खरसू के पेड़ों से चारों ओर से घिरी हुई बहुत शांत ये झील आप लोगों को प्रकृति के एक अलग ही चमत्कार से रूबरू कराती हुई। पेड़ों पर खूब सारी मॉस और लाइकेन की परतें जमी हुई, ये देखिए इतना सौंदर्य है इसमें, आप भाव विभोर हो जाएंगे देखकर। यहाँ पर को हमारा राज्य वृक्ष बुरांस भी है, जिसमें अभी भी देखिए कुछ फूल बचे हुए हैं। ये जो मैसर कुंड है, दो वन पंचायतों सरमोली और शंखधुरा से मिलकर इनकी सरहद पर है और यहाँ के लोग इसके संरक्षण के लिए विशेष प्रयास करते हुए इसको, इसकी प्रसिद्धि को देश विदेश तक पहुँचाने के लिए हम लोगों को भी इन लोगों का साथ देना चाहिए। Let we join hands together to disperse its beauty all over the world.
दोस्तों, मैं रिद्धि भट्ट। आपने हमारे चैनल पर आकर हमारा वीडियो पूर्ण उमंग के साथ देखा। आपने हमारे लद्दाख वाले वीडियो को भी खूब सराहा। यदि आपने हमारा लद्दाख वाला वीडियो नहीं देखा है तो आज ही देखें, क्योंकि इसमें चित्रण के साथ ही जानकारियों का भी खजाना है।
दोस्तों, मैं वेद भट्ट। आपने हमारा वीडियो अंत तक देखा, इसके लिए आपका शुक्रिया। आशा, आशा करता हूँ कि आप हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर अवश्य करेंगे। आ-, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें, जिससे और अधिक जानकारी युक्त वीडियो बनाने के लिए हमें उत्साह मिलेगा और आपको हर बार और अधिक शानदार वीडियोस मिलेंगी। Otherwise I will rusticate you from your school. जय हिंद, जय भारत।